हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम बात करेंगे बवासीर की या पेट साफ़ करने की बेहतर ही जो मेडिसिन है, जो ayurvedic medicine है, वो बहुत ही कारगर मेडिसिन है। तो गाइस, ये है हिमालय का पालेक्स, pilex है, इसका नाम है pilex. और इसमें होता क्या है, तो इसमें गाइस कुल मिला करके साठ टैबलेट हैं और इसकी प्राइस है एक सौ पचास रुपये। और ये बवासीर पे काम करता है। जनरली यहाँ पे इंडिकेशन दिया है, यहाँ पे इंडिकेशन आप देख सकते हैं। दो टैबलेट इसको इनिशियल यानी शुरू शुरू में लेना पड़ता है, जब आराम होने लगता है तो इसको एक टैबलेट ले सकते हैं। और जब प्रॉब्लम ज़्यादा होती है तो इसको दो टैबलेट, दो टैबलेट सुबह में, दो दोपहर में और दो शाम को लिया जाता है। और ये खाने के बाद लिया जाता है। इसके बाद काफ़ी आराम होता है बवासीर में। उसके बाद हम एक और मेडिसिन की बात करेंगे, ये है Pet Safa. ये Pet Safa है और ये इसकी कंपनी का नाम है दिविसा फार्मास्यूटिकल या दिविसा हर्बल्स प्राइवेट लिमिटेड का है। ये पंचानवे रुपये का है और गाइस ये सौ ग्राम का है। और इस पर लिखा नेचुरल लेग्जेटिव, इसमें सब की सब नेचुरल मेडिसिन ही है। तो गाइस इस तरीके से। और जो ये है इसका नाम है साफ्टो, साफ्टोवोक है या सेफ, और ये ल्यूपिन फार्मास्यूटिकल इसको बनाती है। और ये गाइस सौ ग्राम में है और इसकी प्राइस थोड़ा सी ज़्यादा है। तो गाइस जो इसकी प्राइस है वो दो सौ पाँच रुपये की है और ये सौ ग्राम का है। तो ये भी नेचुरल लेग्जेटिव है और बहुत ही बढ़िया है। तो ये काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। तो इसमें से अगर ये काम ना करे तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं बवासीर में। अगर ये भी ना काम करे, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका इस्तेमाल जो है सुबह शाम दो समय में इसको किया जाता है। अगर दिक्कत ज़्यादा होती है तो दोनों समय में, नहीं तो इसको एक ही टाइम सिर्फ रात को सोते समय करते हैं। खाना खाने के बाद इसको पंद्रह बीस मिनट के बाद इसको करते हैं। और किसी भी उम्र के लोग इसको ले सकते हैं। जनरली पाँच छः साल का बच्चा भी इसको ले सकता है थोड़ी सी मात्रा में, और बड़े लोग इसको पाँच से दस ग्राम इस पर चम्मच भी होता है, तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको भी किसी भी उम्र का कोई भी व्यक्ति ले सकता है जो पेट की समस्या से परेशान है, चाहे वो खूनी बवासीर हो या बादी बवासीर हो, किसी भी प्रकार का, या कंस्टिपेशन हो, एक्यूट कंस्टिपेशन हो, क्रोनिक कंस्टिपेशन हो, कोई भी ऐसी समस्या है तो इसका इस्तेमाल, इसमें से किसी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। और गाइस ये है pilex, pilex टैबलेट के फॉर्म में आता है, यहाँ पे हमने दिखाया है, ये pilex का टैबलेट है। और ये है Pet Safa, ये Pet Safa का पाउडर है, नेचुरल लेग्जेटिव ये भी है। और ये है, ये Saftovac sf है, ये इसका पाउडर है। तो गाइस इस तरीके से तीनों के तीनों नेचुरल मेडिसिन है और तीनों बहुत ही बेहतरीन है। और अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा होती है तो आप इसका इस्तेमाल, इसका इस्तेमाल करिए। अगर काफ़ी लंबे समय से दस साल से पंद्रह साल से परेशान है तो इसका इस्तेमाल करिए, काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होता है। और इसके साथ में इसके साथ में और भी मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। वैसे तो ये किसी भी तरीके का इनका साइड इफ़ेक्ट कुछ नहीं होता है। अगर आप इसका इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे, जैसे अगर 10 ग्राम से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो स्टूल जो होता है वो बहुत ज़्यादा बार जाना पड़ सकता है। तो इस तरीके से पहली बार इसका इस्तेमाल 10 से 12 ग्राम करेंगे, उसके बाद इसके, इसको थोड़ा सा घटा लिया जाता है, इसको एक चम्मच ही खाया जाता है या आधा चम्मच, जैसे ज़रूरत महसूस होती है वैसे इसका इस्तेमाल करते हैं। और उसी तरीके से ये भी है और ठीक उसी तरीके से ये भी है। तो ये गाइस तीनों के तीनों बहुत ही बेहतरीन हैं। और जो ये बना है इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है किन किन चीज़ों से मिलके बना है। इसमें लिखा है, इसमें काला नमक है, अजवाइन है, हरित है, निसोड़ है और सेंधा नमक है, सौंफ है, आंवला है, ये सब कुछ इसमें लिखा है। और गाइस इसमें भी सब कुछ लिखा हुआ है, इसमें ये किन किन चीज़ों से मिलके बना है। तो गाइस इसमें लिखा है इसबगोल है और सोनामुखी है, हरद है, अमलतास है, मुलेठी है, सौंफ है और सोडियम बेंजोएट प्रिजर्वेटिव के रूप में है, जो पाउडर को लंबे समय तक यानी कि तीन साल तक इसको प्रिजर्व करता है। जनरली आयुर्वेदिक की दवाएँ तीन साल पाँच साल में ही एक्सपायर होती हैं, छः साल सात साल दो साल डेढ़ साल। तो इसमें sodium benzoate as a preservative के रूप में इसमें इस्तेमाल किया गया है। बाकी सब नेचुरल चीज़ें हैं। तो इसबगोल की भूसी इसमें मिलाई गई है और इस सब की गोल की भूसी अलग से भी कई कंपनियां बनाती हैं, तो ये उससे ज़्यादा प्रभावशाली है और काफ़ी बेहतर मेडिसिन है। तो इस तरीके से गाइस अगर बहुत ज़्यादा कंस्टिपेशन, कब्ज बहुत ज़्यादा है, पेट साफ़ नहीं होता, तो आप इन सब का इसमें से किसी एक का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। वैसे अपने आवश्यकता अनुसार आप जो भी आपको मतलब आप ट्राई करना चाहें तो ट्राई करके देख सकते हैं। वैसे इन दोनों का इस्तेमाल बहुत ही बेहतर है और ये खूनी बवासीर हो या बादी हो, दोनों पे ये भी चलता है। तो thank you दोस्तों।